अगर आपको भी यही डाउट आ रहा है कि भाई कक्षा दस हिंदी क्षितिज भाग दो में कौन से पोर्शन से जीवन परिचय आएंगे, कविता वाले से, कहानी वाले से, कौन से से आएंगे, कितने नंबर का आएगा, कौन कौन से याद करने हैं, सारे डाउट्स और कैसे लिखने हैं पेपर में, मुद्दा तो ये भी है ना, नंबर कटना जाए भाई, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं समझाने वाला हूँ कि कैसे आपको जीवन परिचय में नंबर नहीं कटवाने हैं, बिल्कुल भी बहुत ही आसान है, और कितने चैप्टर्स के याद करने हैं, कौन से का याद नहीं करना है, कौन से पोर्शन के याद करने ही पड़ेंगे हमको, तो सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। चलो शुरू करते हैं। मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो बता देता हूँ आपके लिए। मैंने कक्षा दस से 2023 की एक नाम से Playlist बना रखी है और ये Playlist का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके अंदर आपको हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम, जो सा भी मीडियम हो आपका स्कूल में, दोनों के लिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड कराने वाला हूँ। पेपर एनालिसिस वगैरह बहुत सारी चीज़ें सारी इसी Playlist के अंदर मिलेंगी, तो Playlist को विजिट आउट करके देख लेना। उसके अलावा अगर आपको ये लिखा हुआ चाहिए, पर जीवन परिचय चाहिए, question answer, MCQ, बहुत सारी चीज़ें हैं, या फिर sample paper, previous year paper, जो भी कुछ आपको चाहिए तो इस वेबसाइट पे मिल जाएगा, CCL Chapter dot com पे, ठीक है। गूगल पे सर्च मार लेना, मिल जाएगा वहाँ पे, और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। अब शुरू करते हैं यहाँ पे जीवन परिचय के बारे में कि कैसे आपको कौन सा याद करना है। आपके पास दो पोर्शंस है Book के अंदर, क्षितिज भाग दो किताब जो है इसके अंदर दो पोर्शन है, एक कविताओं वाला, एक कहानियों वाला। तो कविताओं वाले का पोर्शन जो था ना, कविता वाला, तो इस कविता वाले पोर्शन से आपका कोई जीवन परिचय नहीं आ रहा है, बिल्कुल नहीं आने वाला। तो भूल जाओ इसके जीवन परिचय को, इसके लेखक के नाम को, कौन लेखक है कौन नहीं है मुझे नहीं पता इसका बिल्कुल भी, ठीक है। अब उसके बाद में इसको तो भूल गए आप, उसके बाद में जो कहानी है ना, कहानी वाले पोर्शन से ही जीवन परिचय अब की बार Exams में आने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ना, सिर्फ आपको कहानी वाले याद करने हैं कि इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ। पहले क्या होता था, पहले के पेपरों में अभी तक एक मतलब अंशी ये पहरा आता था, एक उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस होते थे और उनकी जो है आपको आंसर देने होते थे। कविता वाले पोर्शन की बात कर रहा हूँ, व्याख्या टाइप का जो आता था, तो उसको समझ के उसमें से कुछ क्वेश्चन पूछते थे वो लोग और उनके उत्तर देने होते थे। उनमें पहला ही क्वेश्चन ये पूछते थे कि इस पार्ट का नाम, मतलब जो कविता है इस कविता का नाम और उसके लेखक का नाम बताइए। अब की बार वो पहरा ही नहीं आ रहा, अब की बार वो झमेला ही काट दिया Exam वालों ने, और अब की बार आपको कविता वाले पोर्शन से किसी भी लेखक का नाम याद करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। बची अब कहानी वाली, कहानी वाली के अंदर से सारे याद नहीं करने आपको, मेन मेन मैं इस वीडियो के अंदर बता दूंगा, सिर्फ वही याद करने हैं, उससे बाहर आपको जीवन परिचय देखने को नहीं मिलेगा। अब जीवन परिचय जो है पहले आता था छह मार्क्स का, सारी चीजें बताऊंगा वीडियो में बने रहो बस तुम, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। छह मार्क्स का जीवन परिचय आता था पहले, अब से पहले, लेकिन अभी जो है जीवन परिचय को घटा के जो है चार मार्क्स का कर दिया गया है। और ये चार मार्क्स का क्यों हुआ है, क्योंकि तुमको भी पता है एक नई किताब आई है जिसका नाम है नैतिक शिक्षा, है ना। तो उसके लिए नंबर कहाँ से जुगाड़ेंगे भाई, ऐसे ही जुगाड़ेंगे इधर उधर से थोड़ा थोड़ा काट काट के। तो अभी आएगा चार नंबर का, छह नंबर का अब की बार नहीं आ रहा है।
अब क्वेश्चन कैसे आएगा, जैसे ऐसे पूछेंगे यशपाल अथवा, अथवा में आएगा क्वेश्चन। अथवा का मतलब है आपको दो जी, दो लेखकों के नाम देंगे, ए लेखक ए, लेखक बी, और उसके बाद में यहाँ से शुरू होगा ये क्वेश्चन हमारा, यानी कि यशपाल अथवा महावीर प्रसाद द्विवेदी या जो भी लेखक का नाम हो उसका जीवन परिचय देते हुए उनकी साहित्यिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, ठीक है। यानी कि आपको जीवन परिचय देना है और उसके बाद उनकी साहित्यिक विशेषताएं बतानी है, दो चीजें बतानी है। अब हम लोग क्या करते थे पहले के टाइम में, हमारे पास जो भी गाइड होती थी, किताब होती थी, बस रट लेते थे, आंख बंद करके बस रट्टा मार दो इसका और बस नंबर आ जाना चाहिए। अब वो काम नहीं रहा भाई, अब सोच समझ के आपको करना पड़ेगा, नहीं तो नंबर बेफालतू में कटवा दोगे तुम यहाँ पे। अब यहाँ पे बताता हूँ, ठीक है, समझ में आ गया ना, चार नंबर का जीवन परिचय आएगा, ऑप्शनल आएगा वो भी। अब उसके बाद में कहानी वाले पोर्शन से आ गए, तीन चीजें याद समझ में आ गई तुमको। अब बात करते हैं कौन कौन सा जीवन परिचय आपको याद करना है इस कहानी वाले पोर्शन में से। देखो ये जो जैसे मैं नंबर वाइज दिखा रहा हूँ ना, तो वैसे ही याद करना। पहले आपको याद करना है यशपाल का जीवन परिचय। अब यशपाल का जीवन परिचय सबसे ज्यादा पूछा जाता है। उसके बाद आपको याद करना है मन्नू भंडारी का जीवन परिचय। उसके बाद आपको याद करना है राम वृक्ष बेनीपुरी का जीवन परिचय। और उसके बाद एक और जीवन परिचय याद करना है महावीर प्रसाद द्विवेदी का, और एक है यतीन्द्र मिश्र का। यानी कि यहाँ पे टोटल मैंने आपको पांच जीवन परिचय बताए हैं, लेकिन पांच में से एक मस्त चीज बताता हूँ तुमको। अथवा में आ रहा है क्वेश्चन, ठीक है, एक तो अथवा में आ ही रहा है, वो तो वो तो सपना भूल जाओ कि भाई ऑप्शनल नहीं आएगा, अथवा में आएगा ही आएगा। यानी दो में से आपको एक करना है, कोई सा दो आएंगे उनमें से एक ही अटेम्प्ट करना रहेगा। अब एक मस्त चीज ये है कि ये जो पांच जीवन परिचय मैंने दिखाए हैं ना आपको, इन पांच से बाहर पिछले पांच सालों से अभी तक नहीं आया। पांच ईयर्स की बात कर रहा हूं मैं, पिछले पांच सालों के जो पेपर उठा के देखो तुम, इनसे बाहर जीवन परिचय तुमको देखने को नहीं मिलेगा। लगभग बीस पेपर की बातें मैं कर रहा हूं और राउंड फिगर बता रहा हूं मैं, मतलब एस्टिमेटेड चार सेट आते थे ना पहले एक, एक उसमें पेपर में, तो ये देख लो तुम, इतने सारे पेपरों में से इन पांच से बाहर एक बार भी पूछा नहीं गया है इस वाले पोर्शन से, ठीक है। तो ये ध्यान रखने की बात है, इन पांच से बाहर नहीं आने वाला, तो आप इनमें से कोई सा एक छोड़ सकते हो, क्योंकि यतीन्द्र मिश्र सबसे कम पूछा जाता है, इसीलिए मैंने इसके ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं लिखा है, ठीक है। ऊपर वाले चार आपको याद कर लेने हैं और अच्छे से याद कर लेने हैं। अब याद कर तो लोगे आप, लेकिन लिखोगे कैसे उसको पेपर में, मुद्दा तो वही है, चार नंबर का आएगा, कहाँ कहीं नंबर वंबर ना कट जाए, सो झमेले हैं, तो कैसे लिखना है वो भी बता देता हूँ तुमको। अब आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको भाई रचनाएं याद ही नहीं होती, तो वो लोग क्या करेंगे, वो बच्चे क्या करेंगे, सारी चीजें बताऊंगा, टेंशन मत लो तुम, वीडियो में बने रहो बस तुम। देखो पहले आपको लिखना है, जैसे मैंने आपको डिजाइन करके लिख रखा ना, आपको देखने में कैसा लग रहा है, ऐसे बोरिंग सा लग रहा है, खूबसूरत लग रहा है ना बहुत ज्यादा, वैसे ही आपको भी करना है। आपको भी एग्जाम के लिए इस जीवन परिचय जो लिखोगे ना उसको काफी हद तक खूबसूरत बनाने की कोशिश करनी है। वो कैसे बनाओगे, पहले आपको लिखना है सामान्य जीवन परिचय, ठीक है, ये लिख दोगे सामान्य जीवन परिचय, एक एरो सा लगा देना। उसके बाद में आपको जो है ऐसे लिखना है जन्म, फिर ऐसे हेडिंग, हेडिंग टाइप में बनाना है, यानी कि आपको पता होगा कैसे बनाते हो हेडिंग, है ना, यानी या, या तो आपको यहाँ पे पॉइंट लिख देना है वन टू थ्री करके।
फोर करके ऐसे जो भी पॉइंट लिखोगे, या फिर आप क्या करोगे, ऐसे बिंदी से बना देना, बस छोटी सी बिंदी सी ऐसे करके अच्छा लगेगा वो, ठीक है, ऐसे बिंदी से बना दोगे। अब उसके बाद में ये तो हो कर लोगे आप लोग। अब लिखना कैसे है, आप ऐसे पूरा अंधा अंधों की तरह पहरे भरने मत बैठ जाना, नहीं तो नंबर आने नहीं वाले, वो चार नंबर भी नहीं मिलेंगे चार में से भी। आपको लिखना है जन्म, जन्म के अंदर बस जन्म लिखो और काम खत्म तुम्हारा, ठीक है। और जन्म और मृत्यु तो सब याद करोगे, ये तो भूल के भी भूल मत जाना, भूल के भी मत भूल जाना भाई, इतना अच्छे से याद कर लेना इनको तो। उसके बाद रही बात मृत्यु की, मृत्यु लिखना लास्ट में, जन्म लिखना पहले। उसके बीच में आएगा आपका स्थान, स्थान के अंदर कहाँ पे उसका जन्म हुआ, बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के बेनीपुर गांव में, बस इतना सा लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे, अरे यार ये एंटर आना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है, ये यहीं तक है ये लाइन बस हमारी। ये जैसे हमने पॉइंट बना रखा ना स्थान, ऐसे ही एक और पॉइंट बनाना है जीवन। यहाँ पे एंटर लगाना भूल गया मैं और उस वजह से ये ऐसी एरर हो रखी है। यहाँ पे एक और पॉइंट है ये हमारा, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, स्थान के नीचे आएगा जीवन करके। तो जीवन के अंदर आपको सारी वो बकवास सी लिख देनी है जो कि आपको लगेगा भाई वो क्या था, गरीब था, पढ़ाई लिखाई क्या करी क्या नहीं करा, जिंदगी में कैसे संघर्ष करे, जो भी लिखना है वो जीवन के अंदर आपको लिखना है। अब जीवन के अंदर देखो सिंपली क्या लिखते हैं, माता पिता का निधन बचपन में ही हो जाने के कारण जीवन के आरंभिक वर्ष अभाव, कठिनाइयों और संघर्षों में बीते। दसवीं तक की शिक्षा प्राप्त करने के बाद वे 1920 में राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन में जुड़ गए और कई बार उसके चक्कर में जेल भी गए। ठीक है, आसान सा लिख दिया। अब ये जो जीवन परिचय ये रामवृक्ष बेनीपुरी का है, कहीं आप सारों में यही चिपका दो, ऐसा नहीं करना। ये रामवृक्ष बेनीपुरी का जीवन परिचय दिखा रहा हूँ, बाकियों के भी इस हिसाब से याद करने आपको, ठीक है। अब उसके बाद ये तो कर लोगे आप लोग। अब यहाँ पे जो है ना, ये ध्यान रखो, ये न, यही यही पोर्शन ऊपर वाला दो नंबर का आपका। और उसके बाद जो है ना, हम लोग क्या करते हैं, साहित्यिक रचनाएं, और टीचर भी हमको यही बोलता है भाई साहित्यिक रचनाएं रट के जाना, वो पेपर में आएंगी, वो पूछेंगे सारा चीजें वो ये करके। लेकिन भाई साहित्यिक रचनाएं नहीं पूछने वाले वो आपसे। अब आप बोलो भाई आपने तो लिख रखी है, हम क्या करें। तो एक्चुअली देखो लिख ले, लिख देना अगर याद होती है। कुछ स्टूडेंट होते हैं जिनको याद हो जाती है, कुछ होते हैं जिनको याद नहीं होती। जिनको याद नहीं होती इस पोर्शन को, इस पूरे पोर्शन को गायब कर सकते हो, कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला खासा। लेकिन अगर जिसको याद होती है भाई वो याद कर लेना, चीटिंग मत करना, ठीक है। अगर एग्जामिनर का मूड बन गया ना अच्छे से, मतलब चार नंबर में चार नंबर वो देख के मतलब ऐसे ही दे देगा, वो पढ़ने की भी उसको टेंशन नहीं पड़ेगी। अब इसमें इतनी सारी बकवास और इतने सारे उपन्यास, कहानी, नाटक क्या क्या लिख डाला उसने, हमें याद नहीं करने हैं। हमको जो है मैक्सिमम साहित्यिक रचनाओं में ऐसे लिख देना, उनकी प्रसिद्ध रचनाएं ये हैं, और इनमें जो है यहाँ पे एक से दो पॉइंट बस, दो या फिर मैक्स टू मैक्स तीन पॉइंट बस, तीन जो है तीन मान लेते हैं, तीन रचनाएं हमको लिखनी है। और वो रचनाएं अब मैंने इतनी सारी दिखा दी आपको, आपको मतलब बुक के अंदर भी मिलेंगी बहुत सारी, उनमें से आसान आसान ढूंढ लेना कौन सी है आसान जो आप याद कर सकते हो, दो से तीन याद कर लेना। और उसके बाद में साहित्यिक रचनाएं लिखना और यहाँ पे ऐसे हेडिंग बना देना उसके नीचे, बस जैसे पॉइंट बना रखे ना ऐसे कोमा लगा लगा के मत लिखना, पॉइंट बना के लिखना, पॉइंट बना के एक दो तीन बस ऐसे लिखना, दो लिखो या तीन लिखो। उसके बाद आते हैं साहित्यिक विशेषताओं में, ठीक है, समझ में आ गया ना इसको कैसे लिखना है, कहीं ऐसा ही टेप आओ तुम।
तो दो से तीन ही लिखने हैं पॉइंट, ज़्यादा पॉइंट बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे इसमें पतितों के देश में उपन्यास है, उपन्यास भी याद नहीं है, छोड़ दो भाई, पतितों के देश में बस हो गया हमारा काम। चित्ता के फूल, अंबपाली, बस इतना सा लिखो, हो गया, हमारी रचनाएं बहुत हो गई, बस हमें नहीं चाहिए फालतू। भाई पहले देखो मैं बताता हूँ एक्चुअली सीन क्या था, पूरा मामला समझ समझोगे तो समझ आ जाएगा तुमको। पहले आता था छह नंबर में, अब दो नंबर का वो आता था, दो नंबर का ही होता है ये मैक्स टू मैक्स। तो हम दो नंबर और दो नंबर, हमको एग्जामिनर देगा चार नंबर। उसके बाद भाई नंबर है छह, तो छह नंबर लाने के लिए हमको ये लिखना पड़ता था, ये बकवासी, और छह नंबर तब आते थे। लेकिन अब की बार ये आ ही चार नंबर का रहा है, तो ये दो नंबर का और दो नंबर का ऊपर वाला चार नंबर तो यहीं बन जाएंगे हमारे। तो एडिशनली आप लिख सकते हो, ठीक है, अच्छी बात है, याद कर पा रहे हो तो लिख देना इसको भी। हो सकता है ये टोटल मतलब ऐसा सीन कर रखा हो कि एक नंबर का ये दे ऊपर वाला और एक नंबर का इसको भी दे दे, तो भरोसा नहीं है। बट हाँ, मेजोरिटी में आपको मैक्सिमम एक से दो ही पॉइंट करने, ज्यादा पॉइंट याद करने की जरूरत नहीं है, मतलब दो या तीन कर लेना, दो तीन से आगे जाने की कोई जरूरत नहीं है। उपन्यास, कहानी, नाटक, रेखा चित्र ये याद होते हैं तो कर लेना, ये भी नाम से भी, और नहीं होते तो बस ये नाम याद कर लेना। लेकिन इनमें गड़बड़ बिल्कुल नहीं करनी है, उल्टा सीधा किसी चैप्टर का दूसरे चैप्टर में मत चिपका आना तुम। पहले तो ये होता था भाई लाइन भरनी है हमको, तो इसीलिए वो करते थे। अब लाइन नहीं भरनी, पॉइंट बनाने हैं, ठीक है। पॉइंट पॉइंट बिल्कुल मत छोड़ना, यहाँ पे चीटिंग मत करना फिर तुम, और फिर बोलोगे भाई नंबर नहीं आया हमारे। तो आप मान के चलो जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ ना पेपर्स को, उसी हिसाब से टैकल करके देखो और फिर बताना नंबर किस हिसाब से कैसे आते हैं आपके हिंदी के अंदर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं साहित्यिक विशेषताओं के अंदर। अब ये जो साहित्यिक विशेषताएं हैं इसके अंदर आपको क्या बताना होता है, आपको दो चीजें बतानी होती है। उसकी भाषा, पहले भाषा शैली के लिए एक अलग से पॉइंट डालते थे हम, भाषा करके, भाषा या भाषा शैली लिखते थे हम, है ना, आपने कई जगह पे देखा भी होगा। वो पॉइंट डालने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे, आपको सिर्फ साहित्यिक विशेषताएं लिखनी है क्योंकि हमसे यही पूछा गया है। उसी के अंदर वो भाषा शैली को मर्ज कर देना। आपको मर्ज कैसे करोगे देखो दिखाता हूं तुमको। उनकी रचनाओं में स्वाधीनता की चेतना। अब साहित्यिक विशेषताएं क्या होती है एक्चुअल में, उसको किस चीज में मजा आता था, किसी को जो है ऐसे उदासी भरे गीत कहानी पाठ लिखने में मजा आता था, किसी को प्रकृति के वर्णन करने में मजा आता था, किसी को इंसानियत दिखाने में मजा आता था। अलग अलग प्रकार के कवि थे और उनको वैसी सी ही चीजें दिखाने में मजा आता था। अब ये जो है इनकी रचनाओं में स्वाधीनता की चेतना, मनुष्यता की चिंता, इतिहास की युगानुरूप व्याख्या दी गई है। विशिष्ट शैलीकार होने के कारण उन्हें कलम का जादूगर कहा जाता है। हो गई विशेषताएं हमारी बहुत सारी। गद्य की विविध विधाओं में उनके लेखन को व्यापक प्रतिष्ठा मिली है। अब यहाँ पे ये सारी चीजें ऐसा सा याद कर लोगे। उसके बाद में आपको बताना है भाषा शैली, इसी के अंदर बतानी पड़ेगी, भाषा शैली स्किप नहीं करनी है बिल्कुल भी, या इसी के अंदर बतानी है विशेषताओं के अंदर। बेनीपुरी जी की भाषा शैली सरल, सहज और साहित्यिक हिंदी भाषा है। मतलब मेजोरिटी की सरल सहज तो आप लिखोगे ही, कुछ फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कहानियां लिख रखी है यार एक्चुअली, तो सरल सहज है सबकी भाषाएं, ये याद कर लो बस। उनकी भाषा में संस्कृत के तत्सम तद्भव शब्दों का मिश्रण देखा जा सकता है। उन्हें प्रायः अलंकृत भाषा का प्रयोग किया है और उनकी भाषा शैली भावुकता प्रधान है। अब इतनी सारी बकवास याद नहीं होती, इस वाले की भी इतने तक में याद कर लो काफी आपके लिए, ठीक है। ये मैंने स्टैंडर्डाइज करके लिखा हुआ पूरा, पहले मतलब पहले लिखा था जब मैंने उस टाइम पे छह नंबर के हिसाब से लिखा था, अब एग्जाम में ही चार नंबर का आ रहा है तो इतनी फालतू बकवास छापने की हमको जरूरत नहीं है। चार नंबर के हिसाब से लिखो, काफी है, नंबर देंगे वो एग्जामिनर से। आप ट्राई करके तो देखो जरा एक बार, ठीक है। ये जीवन परिचय और ये सारे चीजें मैंने बता दिया, लिखना कैसे है, कौन से पोर्शन से आने वाला है, सारे जो चीजें थी ना जीवन परिचय में नंबर में अब गड़बड़ नहीं करनी है। और ध्यान रखना, पेपर एनालिसिस की मैंने वीडियो बना रखी है ना, Playlist के अंदर मिल जाएगी, तो उस पेपर एनालिसिस की वीडियो देख लेना, उसमें आपको सारी चीजें समझ आ जाएंगी, कौन कौन से पोर्शन ग्रामर से कितना क्या आ रहा है, कैसे क्वेश्चन आएंगे, किन किन टॉपिक से आएंगे, जो आपका नॉर्मल नॉर्मल है, हिंदी है, नैतिक शिक्षा है, या जो भी किताबें हैं, पूरा पेपर एनालिसिस मैंने उसमें करा है कि किस हिसाब से कैसे उनको टैकल करना है, कौन से क्वेश्चन में नंबर घटे बढ़े हैं, क्या सीन है, वो सारी चीज़ें बताई हैं, वो देख लोगे सारा समझ आ जाएगा कि कहाँ कहाँ कौन कौन सी चीज़ें याद नहीं करनी है, ठीक है। चलो I hope देख ही लोगे तुम। और चलो मिलते हैं नई वीडियो में। जिस जिसने वीडियो लास्ट तक देखी है कमेंट में बताओ कि हाँ भाई हम, हमने लास्ट तक देखी है, बिल्कुल से कमेंट में बताना, मैं वेट कर रहा हूँ कि कमेंट आने का बस। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।